गुड मॉनिंग एब्रिवन आज की क्लास में कबर करेंगी वर्ग से रिलेटेड कुछ कॉंसेप्ट सबसे पहली यही समझेए वर्ग होता क्या है तो देखे वर्ग को स्क्वैर भी कहते है चाहे आप स्क्वैर बोलो और चाहे आप वर्ग बोलिए कोई दिक्कत नहीं है तो क किसी संख्या को स्वयम से गुड़ा करने पर प्राप्त गुड़न फल को उस संख्या का वर्ग कहें जैसे अब यहां देखिए अगर दो का वर्ग या मानलो मैं कह दो साथ का वर्ग निकालना है तो साथ को इन ही साथ संख्या इन ही साथ से मालब स्वयम से गुड़ा कर दो और 7 सता 49 तो ये 49 जो है ये पूर्ड वर्ग संख्या कहलाएगी लेकिन किस संख्या का वर्ग तो 7 का वर्ग कहलाएगी इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि 7 की घाट 2 क्लियर है इसे तरह 2 की घाट 2 का मलब 2 दूना 4 और 0 का वर्ग का मलब 0 उन्टो 0 means 0 0 0 हो जाएगा 0 multiply 0 अब आता वर्ग मूल यदि संख्या x का वर्ग x square है तो x square का वर्ग मूल x को कहते हैं मतलब वो किन संख्या से वो वर्ग संख्या बनी है जैसे 4 तो 4 कहां से आया होगा तो 4 आया होगा 2 multiply 2 करने से तो ये दो जो है 4 का वर्ग मूल है इसी तरह 0 का तो 0 ही होगा है ना समझ पाई अब यहां पर देखो जैसे यहां 4 की power 1 upon 2 है यहां 1 upon 2 का मलब होता है क्या होता है वर्ग मूल यह वर्ग मूल का सिंबल है वर्ग मूल फोर और फोर का जो वर्ग मूल होता है वो टू होता है और वन का वर्ग मूल होता है अब आते हैं घं की बात करते हैं किसी संख्या का घं उस संख्या को तीन घात होती है अर्था जब किसे संख्या को आपस में गुड़ा किया जाता है वो भी उसे संख्या से तीन बार तो प्राप्त मूल संख्या घं संख्या कहला कि जैसे देखो यहाँ दो का घं की बात करें तो दो मल्टिप्लाई दो मल्टिप्लाई दो दो दूना चार दूना आठ हो जाएगा और इसको हम लिखेंगे दो की घात तिन जीरो की घात तिन का मतलब जीरो मल्टिप्लाई जीरो मल्टिप्लाई जीरो और जीरो का मल्टिप्लाई करने पर जीरो ही आएगा एक की घात तिन का मतलब का जो सिंबल था वही घनमूल का सिंबल है लेकिन यहां पर थिरी लिख भी आ जाता है घनमूल के लिए से बेक्त करते हैं सिंबल से बेक्त करते हैं या दी एक्स की घात थिरी है न है तो वहाँ x की घात 3 का घनमूल x होगा क्यों क्योंकि भैया ये जो x की घात 3 x multiply x multiply x आया ये ultimately x से आया था इसलिए x इसका घनमूल होगा आगे other example से देखते हैं इसको अब यहाँ पर next आता है घातांक और करड़ी ठीक है तो अच्छा एक other example भी आप जैसे मैं कहे दूँ 27 का घनमूल बतो 27 का क्या बताईए घनमूल बताईए तो देखो 27 किसे बना है 27 को मैं लिख सकते हैं तीन त्रिक का नौ त्रिक 27 है ना ये चीज हो गया तो यहाँ घनमूल में तीन का पेर बनाकर एक लिख दिया जाता है यहा अब घातां का और करड़ी क्या होता है जैसे देखो दो मल्टिप्लाई दो मल्टिप्लाई दो मल्टिप्लाई दो मल्टिप्लाई दो को पांच बार मल्टिप्लाई के फॉर्मेट में लिखा है तो दो की घात मैंने कर दिया पांच और दो दूना चार दूना आठ दूना चार दूनी आठ दूनी सोला दूना बतिस बतिस आया इसका मलब अगर यहां पर दो छे बार लिखा होता तो क्या दो की घात छे लगाते हाँ बिलकुल पांच दो बार लिखा होता तो पांच की घात दो पांच पच्पन बार लिखा होता तो पांच की घात पच्पन करते जो भी लिखा होता जितनी बार रहेगा वो घात में जाएगा जिसको लिखा जाएगा वो आधार में रहेगा ओके यहाँ पर दो आधार है याद रखना दो आधार है और पांच इसका घातांग है दो की घात पांच कहेंगे इसे घातांग के नियम क्या होते हैं यद दो संख्या माल लेते हैं पहली संख्या A है दूसरी संख्या B है यद A और B दो परमिय संख्या है या सोनियतर संख्या है या एक पुडांक संख्या है कुछ भी यहां पर A और B संख्या है तब वहां पर है ना और M और N जो है परमिय संख्या हो जो की घात के रूप में हो तब वहां पर देखे एकी घात M into A की घात N अगर आधार सेम है तब घातें आपस में जोड़ जातें मल्टिप्लाई में A की घात M divide A की घात N अगर आधार सेम है लेकिन वो divide के भॉम में तो घातों का हो जाता है माइनस A की घात M की घात N घात पूपर घातों तो घातों का multiply हो जाएगा आगर घात सेम है दोनों का घात सेम है तब क्या करूँ उनको आधार को आपस में लिख लो और घात ब्रेकेट के साथ दोनों पर लगा दे। अब यहां देखे एक घात एम बी की घात एम यहां पर डिवाइड के फॉर्म में तो अपान में चला जाएगा अब किसी संक्या की घात जीरो है तो उसका आंसर एक होता है और इसी तरह एक की घात एम और बी की घात एम अगर यहां डिवाइड के फॉर्म में तो अपान बी की घात हो जाएगा M, clear है, देखे, धनात्मक और रडात्मक घातां, यद किसी संख्या A की घात माइनस 1 हो, तो संख्या 1 अपान A हो जाती है, है न, actually होता क्या है, अगर घात जैसे A की घात माइनस M है, जब इनको धनात्मक बनाएंगे, तब यह हो जाएगा, 1 अपान A की घात M हो जाएगा, अब यहाँ माइनस 1 ये भी हुआ, A की घात 1 हुआ, लेकिन घात 1 लिखा नहीं जाता है, इसी तरह, A की घात M, मालो धनात्मक, है न, इनको जब नीचे ले चलेंगे, तो A की घात माइनस M, यानि की रिडात्मक हो जाएगी, याद रखेगा इसे, अब कुछ सूत रहें, N प्राकिर्टिक संख्याओं का योग होता है, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या, अपान 2, और गुड़े होता है, N होता है, N का मतलब होता है, कुल संख्या, है न, N का मतलब होता है, कुल संख्या, ओके, जैसे माल लो हम कह दें, एक प्लस दो, प्लस तीन, प्लस चार, प्लस पाँच, प्लस छे, प्लस साथ, प्लस आठ, आठ तक जोड़ो, तो यह प्राकिर्टिक संख्या है, तो पहली संख्या एक है और यह लगातार प्राकृतिक संख्या होने चाहिए याद रखना और अंतिम संख्या आठ और अपां दो हो गया और कुल संख्या कितनी है 8 ही है तो 8 हो गया दो एके दो दो चोग 8 इधर 8 एक 9 नो चोग 36 इन सब को जोड़ेंगे तो 36 आएगा किलेर है आप चेक कर सकते हैं दो 1 3 3 6 6 4 10 5 15 15 16 21 27 28 28 36 आगय है कि नहीं अब यहाँ पर देखे पर्थम N विसम संख्याओं का योग होता है N स्क्वाइर इसी तरह अगर विसम संख्या की बात करें तब N स्क्वाइर मतलब जितनी संख्या होगी कुल संख्या का स्क्वाइर कर देना यह N है ओके और पर्थम N प्राकृतिक संख्या का योग होता है N और bracket में n प्लस 1 होता है पर्थम n प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग होता है n और bracket में n प्लस 1 और दूसरे bracket में 2n प्लस 1 और अपान में होता है 6 अपान में क्या होता है? 6 होता है और पर्थम n प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग होता है n ब्रेकट में n प्लस 1 अपान 2 और इनका whole square होगा, clear है